हेलो, सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। मैं Rohit Kumar UC LIVE channel आपके लिए नेक्स्ट क्लास लेके आया हूँ। जैसे हमने एक नई सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें हम SSC CGL के जितने भी प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम हुए हैं उसमें जितने भी General Science हो चाहे जनरल स्टडी हो उसके जितने भी क्वेश्चन बने हुए हैं वो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। विद उनका जो हमारे पास जो उनकी ज़्यादा डिस्क्रिप्शन है विद ऑप्शन मैं उनको आपके सामने रख लेके आ रहा आ रहा हूँ। तो जिन्होंने पहले के लेक्चर नहीं देखे हुए वो पहले पहले के लेक्चर देखे ताकि उनको आइडिया हो जाए कि आज तक हमने कितने क्वेश्चन कर लिए हैं। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो मेरा आंस-, मतलब आंसर बताने से पहले खुद भी देखना उसका आंसर क्या रहेगा। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है कि जो पोंगल फेस्टिवल त्यौहार तमिलनाडु में चार दिनों तक मनाया जाता है, पोंगल चौथे दिन क्या कहलाता है? जो हम एक पोंगल का त्यौहार है जो चार दिनों तक कहाँ मनाया जाता है, पोंगल में मनाया जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही ऑप्शन है, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास वो क्या है, ऑप्शन नंबर सेकंड। जो हमारे पास जो ऑप्शन सेकंड है that is जो हमारे पास क्रम, जो हमारे पास क्रम पोंगल है उसे कहा जाता है। जो पोंगल है ये चार दिनों का फेस्टिवल रहता है और ये साउथ इंडिया में जब फसल काटी जाती है, दक्षिण भारत में जब फसल काटी जाती है, हिंदू हिंदू जब हिंदू मान्यता के अनुसार जब फसल को काटा जाता है तब ये सेलिब्रेट किया जाता है। और ये जो भगवान होते हैं, जो हिंदू धर्म के धर्म में जो सूर्य भगवान है, ठीक है, जो सूर्य भगवान है उनके उनको समर्पित है ये। तो जब भी नई फसल काटी जाती है साउथ इंडिया में तो ये वाला फेस्टिवल मनाया जाता है। और जो हमारे पास पहला दिन होता है पोंगल का, तो उसे हम क्या कहते हैं, जो फर्स्ट डे होता है उसे हम कहते हैं भोगी पोंगल, ठीक है। इसको पहला दिन जो होता है वो फर्स्ट जो डे होता है उसको हम पहला दिन को क्या कहते हैं, भोगी पोंगल। जो हमारे पास दूसरा दिन होता है उसे, उसे हम जो दूसरा दिन होता है उसे हम कहते हैं सूर्य पोंगल, ठीक है। जो सेकंड होता है उसे हम क्या कहते हैं, सूर्य, जो हमारे पास सूर्य पोंगल, ठीक है जी, सूर्य पोंगल जो होता है वो उसका दूसरा दिन रहता है। और जो हमारे पास तीसरा दिन होता है उसे हम बोलते हैं माटू पोंगल। क्या बोलते हैं, माटू पोंगल। जो हमारे पास थर्ड दिन होता है पोंगल का उसे क्या कहते हैं, थर्ड डे जो है पोंगल का, चार दिनों का पोंगल का फेस्टिवल होता है, तो चौथे दिन को हम कहते हैं कर्णम पोंगल, और जो तीसरा दिन होता है उसे कहते हैं माटू पोंगल, ठीक है जी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड है। तो मैंने आपको बाकी भी बता दिए कि इसमें सूर्य भगवान की पूजा की जाती है, सूर्य भगवान को समर्पित है। और ये जब भी दक्षिण भारत में फसल काटी जाती है तब नए फसल काटी जाती है तब ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है कोलकाता के बीबीडी बाग या डलहौजी क्षेत्र में मुद्रा भवन का निर्माण किस वर्ष में किया गया था? 1833 में किया गया था। 1833 में किया गया था। ये भारत का जो है सबसे पुरानी ओल्डेस्ट, सबसे पुरानी जो बिल्डिंग है जो एज ए बैंक, ठीक है, जो बैंक के रूम में फंक्शन कर रही है, सबसे ओल्डेस्ट जो बिल्डिंग है भारत में जो एज ए बैंक काम कर रही है, ठीक है जी। तो उसका जो उसको जो उसका जो उद्घाटन किया गया था, कब उसको कंस्ट्रक्ट किया गया था? 1833 में। तो 1833 में एक चार्टर्ड एक्ट आया था जिसमें हमारे पास क्या था, जो हमारे पास गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हुआ करते थे उसको क्या बना दिया गया था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। और पहले जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे वो कौन थे? William Bentinck, Lord William Bentinck, important है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि जो हमारे पास महाबलीपुरम के पंच रथों का निर्माण किस आ, किस वंश के द्वारा करवाया गया था? जो पल्लव जो वंश था उनके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। तो ये इन्होंने जो रूल किया था ये इन्होंने दक्षिण भारत में रूल करा था और इनका जो रूल था वो दो सौ सतानवे सॉरी सेवेंटी फाइव दो सौ पचहत्तर जो सी ई से लेकर टू आठ सौ सतानवे तक इन्होंने दक्षिण भारत में रूल करा था, ठीक है। और जो पंच महाबलीपुरम में जो पंच रथों की जो निर्माण करवाया गया था वो पल्लव राजा के द्वारा करवाया गया था। इनके जो इनमें से जो फेमस राजा थे वो जो जिनके टाइम में ये जो राजवंश था वो बहुत ही प्रसिद्ध हुआ था, तो उनका नाम था महा महेंद्र वर्मन। के क्या नाम था? महेंद्र वर्मन, ठीक है जी। और दूसरे जो महेंद्र वर्मन वन थे, इनका जो शासनकाल था, इनका शासनकाल था पाँच सौ इकहत्तर, पाँच सौ इकहत्तर से लेकर छः सौ तीस सी ई तक इन्होंने शासन किया था। तो इस राजवंश के सबसे प्रसिद्ध जो राजा हुआ करते थे वो ये थे। दूसरे थे दूसरे थे नरसिंह, जो हमारे पास नरसिंह वर्मन, के जी, जो नरसिंह वर्मन थे ये दूसरे पल्लव जो राजवंश था उनके प्रसिद्ध, उनके सबसे प्रसिद्ध जो राजा थे एक महेंद्र वर्मन वन थे, दूसरे नरसिम्हा वर्मन वन थे। और इनकी जो इनका जो शासन रहा था वो 630 से लेकर छः सौ अठासठ सी ई तक रहा था। इनके टाइम में जो पल्लव साम्राज्य था वो एक बहुत बड़ी शक्ति उभर के आई थी। और जो ये पल्लव के द्वारा एक मंदिर बनवाया गया है जिसका नाम है शोर टेम्पल, ये जो शोर मंदिर है जो पल्लव के द्वारा ही बनाया गया था, जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के द्वारा जो महाबलीपुरम में ही है, कहाँ पे है जी? महाबलीपुरम में ही है। और इसको जो हमारे पास यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो होती है, जो हमारे पास यूनेस्को।
यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज, ठीक है, जो वर्ल्ड हेरिटेज जो हमारे पास दर्जा दिया जाता है, संस्कृत धरोहर का जो दर्जा दिया जाता है वो किसके द्वारा दिया जाता है? यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। तो महाबलीपुरम में एक मंदिर है जिसका नाम सोरो मंदिर है, उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि जो हमारे पास भारतीय रेलवे ने अपने हेल्पलाइन नंबरों को एक ही नंबर से एकीकृत कर दिया है, उसकी क्या संख्या है? ठीक है जी, तो वो क्या कितनी संख्या है उसकी? One one three nine. Option number third है कि भारतीय रेलवे ने एक ही हेल्पलाइन बना दी है, सिंगल नंबर बना दिया है और वो नंबर क्या है? वन थ्री नाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास चोरोपोडी विज्ञान, चोरोपोडी विज्ञान एक शाखा है जो शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो ये है हमारे पास पैरों से, फुट जो हमारे पास होते हैं उस। और जो किडनी, जो किडनी से जो जिस, जो किडनी का विज्ञान है, जो किडनी की शाखा होती है, जो किडनी की स्टडी होती है, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है नेरो, नेरोफोलॉजी। नेरोफोलॉजी जो डील करती है, वो जो स्टडी करते हैं, जो किडनी की स्टडी करते हैं, उनको क्या बोलते हैं? नेफ्रोलॉजी। नेफ्रोलॉजी जो हमारे पास लीवर्स होता है उसकी जो स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं हेप, हेप्टा, हेपा, हेप्टोलॉजी, टोलॉजी। ठीक है। और जो हमारे पास, जो हमारे पास फेफड़े होते हैं, जो लंग्स होते हैं, उसकी स्टडी को करने को बोलते हैं पल, पल्मोनोलॉजी। ठीक है जी। जो अगर कोई किडनी का अध्ययन करता है तो उसको बोलते हैं नेफ्रोलॉजी। जो हमारे पास लीवर का अध्ययन करता है, स्टडी करता है, उसको बोलते हैं हेपा, हेप्टोलॉजी। और जो हमारे पास फेफड़ों का अध्ययन करता है उसको बोलते हैं पुल्मोनोलॉजी। ठीक है जी। तो ये हमारे पास, बट इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि भौतिक विज्ञान में के उस नियम का नाम लिखिए जो बताता है कि तापमान और दबाव की समानता समान परिस्थितियों में सभी गैस के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान रहती है। चाहे हमारे पास जो टेम्परेचर है, the same condition of the temperature and the pressure contains the equal number of the molecules. तो वो कौन बताता है? एवोगैड्रो जो लॉ है। ठीक है जी। एवोगैड्रो ने क्या बोला कि हमारे पास कंडीशन क्या है कि हमारे पास जो टेम्परेचर है, जो प्रेशर है, वो सेम रहे, तब हमारे पास जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वो भी क्या रहते हैं, सेम रहते हैं। तो वो किसने बोला? एवोगैड्रो ने बोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बतालीस में भारत छोड़ो आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो कहाँ से शुरू किया था? वो उन्होंने कहाँ से स्टार्ट किया था? अगस्त जो क्रांति मैदान था वहाँ से उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया था। और ये कब स्टार्ट हुआ था? आठ अगस्त, आठ अगस्त उन्नीस सौ बतालीस को महात्मा गांधी जी के द्वारा ये आंदोलन स्टार्ट किया गया था। और इसमें ही इन्होंने एक नारा दिया था, डू और डाई।
डू और डाई मतलब करो या मरो, करो या मरो का जो नारा दिया था वो भी इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या कहा गया है, हाँ इसमें एक क्वेश्चन और है कि जो भारत छोड़ो आंदोलन था उसमें जो मुस्लिम लीग थी वो न्यूट्रल थी, ठीक है, मुस्लिम लीग ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। जो मुस्लिम लीग थी उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। और जो हमारे पास सी राजा गोपालाचारी थे, सी राजा जो गोपालाचारी थे, गोपालाचारी थे उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। तो पेपर में क्वेश्चन आता है कि किन ने इसमें जो भारत छोड़ो आंदोलन में किस किस ने पार्टिसिपेट नहीं करा था, तो एक तो मुस्लिम लीग थी और दूसरे सी राजा गोपालाचारी थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो कब हुआ था? तेरह अप्रैल, कब हुआ था? तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। जब उस दिन क्या था, बैसाखी का दिन था और उसमें जो कांग्रेस के दो, कांग्रेस के दो नेता थे, एक का नाम था हमारे पास सिफरुद्दीन किचलू और दूसरे का नाम था हमारे पास सत्यदेव, ठीक है जी। सत्यदेव, उन दोनों को किसी अननोन प्लेस में रख दिया गया था और उसकी मीटिंग के लिए जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए थे। और उस दिन क्या था कि बैसाखी थी और बड़ी-बड़ी दूर से जो लोग थे वो वहाँ पे इकट्ठे हुए थे। और जनरल डायर ने क्या करा कि वहाँ पे एक ही एंट्रेंस था जिससे अंदर जाया, जाया जा सकता था या बाहर आया जा सकता था। उन्होंने उसको क्या कर दिया, ब्लॉक कर दिया और ओपन फायरिंग करवा दी, जिसमें बच्चे, महिलाएं, दो हज़ार जो लोग थे उसमें उनकी मृत्यु हो गई। और जो जनरल डायर था उसको जो मारा गया था, ठीक है जी। अभी जो रिसेंटली मूवी भी आई थी उधम सिंह, ठीक है जी, उधम सिंह के द्वारा उनको गोली मारी गई थी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम, हमारे पास क्या है। कहा गया है कि प्रसिद्ध जो ग्यारह ग्यारह दिवसीय धनु यात्रा जिससे दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर माना जाता है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है उड़ीसा, ठीक है जी। ये ग्यारह दिन का फेस्टिवल चलता है और इसे कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? इसे किया जाता है उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सूर्य द्वारा जो ऊर्जित प्रकाश का रंग कैसा होता है? तो वो होता है हमारे पास सफ़ेद। जो वाइट लाइट आती है, ठीक है जी, जो सन से जो रेज आएगी उसका जो कलर रहेगा हमेशा सफ़ेद रहेगा। अगर वो किसी भी मीडियम के बीच में, जैसे हमारे पास प्रिज्म के बीच में निकलती है, तो वो सात कलरों में क्या हो जाती है, टूट जाती है। जब आपने देखा होगा कि इंद्रधनुष बनता है तो इंद्रधनुष जो बनता है वो भी डिस्पर्जन की वजह से बनता है। किसकी वजह से बनता है? डिस्पर्जन की वजह से बनता है। उसमें क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि पानी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पानी की बूंदें होती हैं, उस पर लाइट गिरती है और लाइट जो होती है वो टूट जाती है सात कलरों में, ठीक है जी। और इसमें जो हमारे पास एक फॉर्मूला चलता है विबग्योर।
ठीक है जी, इसमें जो हमारे पास violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, जो हमारे पास वेवलेंथ होती है वो सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ होती है वो किसकी होती है, रेड लाइट की होती है, इसीलिए ये हमसे, हमें दूर से दिख जाती है। और सबसे कम जो वेवलेंथ होती है वो बैंगनी की होती है, जो वॉयलेट होता है। ठीक है जी, वॉयलेट कलर की वेवलेंथ क्या होती है, सबसे कम होती है, ध्यान रखना। और जो हमारे पास इसमें जो फ्रिक्वेंसी होती है, देखिए जो फ्रिक्वेंसी होती है जिसको न्यू से लिखते हैं, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है लैम्डा की। अगर किसी कलर का वेवलेंथ ज़्यादा, ठीक है, अगर किसी कलर की वेवलेंथ ज़्यादा तो उसकी फ्रिक्वेंसी कम, वेवलेंथ किसकी ज़्यादा, रेड की, फ्रिक्वेंसी क्या हुई, कम हुई। अगर हमारे पास वॉयलेट की फ्रिक्वेंसी कम है, सॉरी फ्रिक्वे-, जो वेवलेंथ है वो कम है तो उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, ज़्यादा होगी। ध्यान में रख लेना, पेपर में मैक्सिमम टाइम ये क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय ने जयपुर में नाहरगढ़ का जो किला है वो किस वर्ष में बनवाया था, सतारह सौ चौंतीस में बनवाया था। जो हमारे पास इनके द्वारा ये जो थे अजमेर के साम्राज्य के शासक थे, उन्होंने जो जयपुर, जो जयपुर है, जो जयपुर शहर है उसकी स्थापना भी, जयपुर शहर की स्थापना भी इन्हीं के द्वारा की गई थी और उसे अपनी राजधानी भी बनाया था। ठीक है, राजधानी भी इन्हीं के द्वारा बनाया गया था, इसको, जयपुर को, और उसकी स्थापना भी इन्होंने ही करी थी। और इसके बाद जो इनको सोलह सौ निन्यानवे, नाइनटीन, अ, सिक्सटीन नाइन्टी नाइन में जो मुग़ल सम्राट थे औरंगजेब, कौन थे मुग़ल सम्राट जो थे औरंगजेब, जी औरंगजेब, उनके द्वारा इनकी बुद्धि <coughs> इनकी बुद्धि से प्रभावित होकर इन्हें दिल्ली बुलाया था और इन्हें सवाई, सवाई की उपाधि दी थी। किसकी उपाधि दी थी, सवाई की उपाधि दी गई, दी गई थी। ये सोलह सौ निन्यानवे में इनकी बुद्धि से प्रभावित होकर औरंगजेब ने इन्हें सवाई की उपाधि दी थी। जो मुगल सम्राट थे जिनका नाम मोहम्मद शाह था, क्या नाम था, मोहम्मद शाह। जो हमारे पास मुगल सम्राट थे मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह के द्वारा इक्कीस अप्रैल, इक्कीस अप्रैल, इक्कीस अप्रैल सतारह सौ इक्कीस, सतारह सौ इक्कीस को इनको सर, सरसद, सरसद ए राजा, ए राजा, सरसद ए राजा ए हिंद, सरसद ए राजा ए हिंद की उपाधि दी गई थी, से सम्मानित किया था। और किसने, मोहम्मद शाह ने 21 अप्रैल सतारह सौ इक्कीस को सरसद ए राजा हिंद की उपाधि से इनको सम्मानित किया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास चीन में दुनिया का सबसे लंबा मान, मानव निर्मित जलमार्ग है।
तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है कुरिथ नहर। ठीक है जी, ये जो कुरिथ नहर है ये कहाँ से स्टार्ट होती है? ये बीजिंग जो एक शहर है चाइना का, चीन का एक शहर है जिसका नाम है बीजिंग, ये बीजिंग से स्टार्ट होती है। कहाँ से स्टार्ट होती है जी? बीजिंग से स्टार्ट होती है और कहाँ तक जाती है? जो हमारे पास जेजिया, जेजियांग, जो जेजियांग प्रांत है या कहाँ पे, चाइना पे, वहाँ तक जो जाती है। जो जेजियांग प्रांत का एक शहर है, जिस प्रांत का शहर है, जिस शहर का नाम, प्रांत का एक शहर है जिसका नाम होंग हांग, हांग जाओ, हांग जाओ, क्या हांग जाओ तक ये जाती है। और ये पीली नदी को, ये जो हमारे पास येलो जो है पीली नदी, जो पीली रिवर है, पीली नदी को, पीली नदी को किसके साथ जोड़ती है? पीली नदी को यंगजी, यंगजी नदी के साथ जोड़ती है। ठीक है, इस नहर के थ्रू जो हमारे पास पीली नदी को किस नदी के साथ जोड़ती है? यंगजी, यंगजी जो नदी है उसके साथ जोड़ती है। और इसकी जो लेंथ है वो 1800 किलोमीटर है। ठीक है जी, 1800 किलोमीटर है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है उसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो उसका मुख्यालय कहाँ पे है जी? बॉम्बे में। जो बीसीसीआई है ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, सबसे रिच जो बोर्ड है वो कौन सा है? बीसीआई, बीसीसीआई है। ठीक है, आईसीसीआई को सबसे ज़्यादा पैसा जो है, सबसे पैसा कहाँ से मिलता है? तो बीसीसीआई से मिलता है। अगर यहाँ बीसीसीआई 80% जो है, 80% जो पैसा है वो बीसीसीआई से आता है, बाकी जो है 20% जो बाकी अदर बोर्ड बच गए हैं, ठीक है, जैसे हमारे पास इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड हो गया, ठीक है, कोई जो हमारे पास ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड हो गया, तो इन सभी को बोर्ड को मिलाकर जो है 20% आता है, अकेला भारत से ही 80% आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि दिल्ली में कुवैत उल इस्लाम मस्जिद के दक्षिणी प्रवेश द्वार पे अलाही दरवाजे का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो किसके द्वारा करवाया गया था? जो हमारे पास अलाउद्दीन खिलजी थे, अलाउद्दीन खिलजी थे, इनके द्वारा इसको बनवाया गया था। जो अलाउद्दीन खिलजी जो थे हमारे पास, इसे सिकंदर ए इज़ाम, इन्होंने अपने नाम को क्या उपाधि, अपने नाम के साथ और क्या उपाधि दे के रखी थी? सिकंदर, सिकंदर ए अज़ाम, सिकंदर ए अज़ाम की उपाधि ली थी और ग्रहण की थी। और अमीर खुसरो को तूती ए हिंद बोलते थे। अमीर खुसरो जो इनके राज दरबार में था, अमीर, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो को क्या बोला जाता था? तूती ए हिंद, ए हिंद, ए हिंद के नाम से जाना जाता था किसको? अमीर खुसरो को। और इन्होंने अलाही दरवाज़ा, हौज़ खास, जो हमारे पास हौज़ खास महल हजर, हज, जो हजरून और जो हमारे पास अलाई मीनार के नाम से जो प्रसिद्ध एक प्रवेश दरबार का निर्माण किया था। इन्होंने सीरी, सीरी जो थी उसको एक नई राजधानी बनाया था, जो जगह थी सीरी, ठीक है जी, हमारे पास जो सीरी थी उसको इन्होंने अपनी रा-, नई राजधानी बनाया था। क्लियर है जी। जो नेक्स्ट है हमारे पास जो, अ, यहाँ पे आदम शाह दुरानी है, ये थे अफगानिस्तान के दुरानी साम्राज्य से के संस्थापक थे। जो अफगानिस्तान में जो दुरानी, अफगानिस्तान में जो दुरानी साम्राज्य था उसके संस्थापक थे। जो हमारे पास यहाँ पे मोहम्मद गोरी, ठीक है, जो हमारे पास मोहम्मद गोरी थे, इनको और किस नाम से जाना जाता था? तो मोहम्मद गोरी को और बोला जाता था साहू-, साहबुद्दीन, साहबुद्दीन मोहम्मद के नाम से जाना जाता था। और ये जो थे ये किस वंश के शासक थे? तो जो घुरिंद के जी, जो घुरिंद वंश था उसके ये शासक थे। और कई इतिहासकार जो मानते हैं इनको भारत में इस्लाम धर्म का संस्थापक किसे कहा जाता है? मोहम्मद गोरी को ही माना जाता है। और जो हमारे पास मोहम्मद बिन तुगलक थे, इनको जोन के, इनको और क्या कहा जाता है? जोन, जोन नाम से भी जाना जाता है। अपनी राजधानी को इन्होंने क्या किया था? इन्होंने अपनी राजधानी जो थी, इनकी जो कैपिटल थी उसको देवगिरी, के देवगिरी, दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित कर दिया था। कहाँ से? दिल्ली से देवगिरी, या अब उसको क्या बोल, बोला जाता है? दौलताबाद, दौलताबाद के नाम से उसको जाना जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ UC LIVE चैनल के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करेंगे। आपको मैं हर एक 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 जो इसका ऑप्शन है उसको डिस्क्राइब करवा रहा हूँ, उसके बारे में बता रहा हूँ, ताकि आपको अगर कोई क्वेश्चन बने तो वो आपका क्वेश्चन गलत है ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग, अ, वर्ग आयोग का गठन भारत के संविधान में अनुच्छेद में सम्मिलित कर, करके किया गया, ठीक है। तो जो हमारे पास नेशनल कमीशन बोर्ड ऑफ, अ, जो, जो अदर बैकवर्ड क्लासेस है, बैकवर्ड क्लासेस है, उसकी जो स्थापना है वो कब की गई? तो इसकी जो स्थापना तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कब की गई, 1993 में की गई। और ये किस अनुच्छेद के अंदर, किस आर्टिकल के अंडर आता है? तो 300 जो हमारे पास 38 बी है उसके अंडर ये आता है। और ये जो है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। कौन सी बॉडी है? स्टैट्यूटरी बॉडी है, मतलब इसको, आ, इसको हिंदी में बोले तो वैदिक, वैदा, वैधानिक जो हमारे पास निकाय, मतलब कि इसका मतलब होता है स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है कि लोकसभा में बिल पास करके इसको बनाया गया है और कॉन्स्टिट्यूशन में इसको रखा गया है। तो जब जो हमारे पास ये एन नेशनल कमीशन बैकवर्ड क्लासेस है, ठीक है जी। ये हमारे पास कब ऐड किया गया था? दो सौ, एक सौ दो जो अमेंडमेंट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, जो अमेंडमेंट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, तब इसको ऐड किया गया था। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये जो अमेंडमेंट है वो कब किया गया था? 2018 में वो ऐड करके भारत के संविधान में इसको आ, बनाया गया था। जो इसके जो चेयरमैन है, जो इसके जो चेयरमैन है उनका नाम क्या है? उनका जो हमारे पास नाम है भगवान लाल सहाय। क्या है? भगवान, भगवान लाल सहाय, क्या भगवान लाल सहाय, ठीक है जी। और ये इम्पोर्टेंट है कि जो national, national commission for, national commission for backward classes है वो कौन सा है, और ये एक प्रकार का सिविल कोर्ट है। कौन सा कोर्ट है ये? सिविल कोर्ट है जी, सिविल कोर्ट है। और कब इसको ऐड किया गया था? 102 अमेंडमेंट संशोधन किया गया था 2018 में, तब इसको भारत के संविधान में इसको सम्मिलित किया गया था। और कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास भारत पाकिस्तान के बीच में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे, तो जो हमारे पास इंड-, इंडस वाटर ट्रीटी है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई थी, तो ये कब हुई थी? तो ये हुई थी 19 सितंबर को, ठीक है जी। तो मैं यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, भारत के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है, और जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? अब इस, इस ट्रीटी को करवाने वाला बीच में जो बिचौलिया था जिसने इसमें हस्ताक्षर करवाए थे, जो मीडिएटर था, वो कौन था? वो था वर्ल्ड बैंक। कौन था? विश्व बैंक जो था वो वर्ल्ड बैंक क्या था यहाँ पे बिचौलिया, जिसने इस पे साइन करवाए थे, मतलब बीच में, आ, जो रखा गया था मीडिएटर वो था ये। 19 सितंबर 1960 को ये ट्रीटी हुई थी। और इसमें क्या डिसाइड किया गया था कि जो हमारे पास सिंधु है, कौन सी सिंधु है, झेलम, झेलम और जो हमारे पास, अ, सिंधु झेलम और जो हमारे पास चिनाब, ठीक है जी, ये जो तीन नदियों का पानी है ये इसका यूज़ कौन करेगा? पाकिस्तान को जाएंगी। और जो हमारे पास सतलुज है, ब्यास है और रावी, ठीक है जी, रावी जो है हमारे पास कोमा सतलुज और जो दूस और कौन बची ब्यास, जो ब्यास है ब्यास जो है इसका जो पानी रहेगा ये कौन यूज़ करेगा, भारत। ठीक है, तो इंडस वो, इंडस वाटर जो ट्रीटी हुई थी वो 19 सितंबर 1960 को हुई थी और उस ट्रीटी में जो बिचौलिया था वो वर्ल्ड बैंक था। और इसमें क्या कहा गया था, किन किन नदियों का पानी किसको जाएगा और किन किन नदियों का पानी किसको जाएगा, ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास दो या दो से अधिक घटकों के सजित मिश्रण को क्या कहते हैं, सोल्यूशन। अगर हम किसी कोई दो होमोजेनियस मिक्सचर को जो दो या दो से अधिक कंपोनेंट हो तो उनको आपस में हम मिक्स करें तो उसको क्या कहते हैं, सोल्यूशन मतलब समाधान। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर थर्ड जो है that is the right answer. Next question देखते हैं, कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उड़ीसा में स्थित नहीं है। तो जो हमारे पास सो, सोनितपुरम पुर, जो सोनितपुर है एलिफेंट रिजर्व जो है अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पे है जी, ये है असम। कहाँ पे है ये, असम में है। और जो हमारे पास इसको कब बनाया, जो सॉरी जो हमारे पास बाकी हैं, जो ये हमारे पास मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व है, जो हमारे पास सबलापुर रिजर्व है और जो हमारे पास महानदी हाथी रिजर्व है, ये सारे के सारे तीनों कहाँ पे है जी, उड़ीसा है जी। और एक हमारे पास प्रोजेक्ट आया था, प्रोजेक्ट एलिफेंट। ठीक है जी, पेपर में पूछते हैं कि प्रोजेक्ट जो है हमारे पास प्रोजेक्ट एलिफेंट जो हमारे पास कब आया था, कब आया था प्रोजेक्ट एलिफेंट हमारे पास nineteen ninety, nineteen ninety two में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है हमारे पास लोअर अयस्क नहीं है, तो इसका है कप, कपराइट जो है, कपराइट जो है that is not a ore of iron. ठीक है, ये आयरन की ओर नहीं है। बाकी जो है हमारे पास सभी की सभी मैग्नेटाइट होगी, हेमेटाइट होगी, जो हमारे पास साइडरे, साइडराइट होगी, ये सारी की सारी जो है ये ओर है किसकी, आयरन की। क्या आयरन यहाँ से निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या कहा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि भारतीय सेना साल तक महिला जो महिला सैनिक के पहले बैच को कमीशन करने के लिए तैयार थी, तो वो कब किया गया था, तो वो कब, वो सेटअप कब किया गया था कमीशन, 2021 में। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पद्म पुरस्कारों की घोषणा लगभग हर साल लगभग किसके आसपास की जाती है, जो रिपब्लिक डे परेड्स होती है उसके आसपास जो है हमारे पास पद्म, पद्म अवार्ड क्या दिए जाते हैं, आवंटन किया जाता है उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भारत के जो हमारे पास भारत के संविधान में भाग एट किससे संबंध रखता है, तो जो हमारे पास केंद्र शासित प्रदेश है, तो पार्ट एट में हमारे पास क्या आते हैं, केंद्र शासित प्रदेश आते हैं। ठीक है जी, और ये आर्टिकल किस अनुच्छेद से लेकर किस अनुच्छेद दो से लेकर दो सौ बतालीस आर्टिकल तक जो आते हैं वो यूटीज़ आती हैं। जो पंचायती राज है हमारे पास, ये पार्ट नाइन में आता है। क्या आता है जी? पार्ट नाइन में आता है जी, पार्ट नाइन में आता है। और इसमें जो हमारे पास आर्टिकल रहता है पंचायती राज, इसमें जो आर्टिकल रहता है, अनुच्छेद रहता है, ये दो सौ तैंतालीस, टू फोर्टी थ्री से लेकर टू फोर्टी थ्री ओ, ओ तक इम्पोर्टेंट है आर्टिकल। जो हमारे पास म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, नगर पालिकाएँ जो आती हैं, ये हमारे पास जो आती हैं, ये आती है पार्ट, पार्ट नाइन ए में, इसमें आती है नाइन ए में आती हैं। और इसमें जो अनुच्छेद डील करता है, जो हमारे पास ये अनुच्छेद आता है आर्टिकल 243 ई से लेकर 243 जेड जी तक, जो हमारे पास इस आर्टिकल से इस आर्टिकल तक और पार्ट नाइन्थ में रहता है। जो हमारे पास राज्य आता है, जो हमारे पास स्टेट आती है, ये पार्ट सिक्स में आती है, पार्ट सिक्स में आती है। और ये आर्टिकल जो अनुच्छेद है, ये किस अनुच्छेद और किस अनुच्छेद के बीच में रहती है, तो ये हमारे पास आर्टिकल 152 से लेकर 237 तक, ठीक है। तो जो हमारे पास स्टेट आती है उसका जो शासन, जो हमारे पास आर्टिकल है, किस अनुच्छेद और किस अनुच्छेद के बीच में रहती है, अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। और जो पंचायती राज आता है ये हमारे पास पार्ट नाइन में आता है। और जो आर्टिकल है, जो अनुच्छेद है, दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ। और जो केंद्र शासित प्रदेश तो मैंने आपको बता ही दिए कि ये पार्ट एट में आते हैं, दो सौ उनतालीस से लेकर दो सौ बतालीस तक। नगर पालिकाएँ जो आती हैं पार्ट ए में आती हैं, नाइन पार्ट ए में आते हैं। और आर्टिकल दो सौ तैंतालीस पी से लेकर आर्टिकल दो सौ तैंतालीस जेड जी तक इसमें आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास बिहार, बिहार के पास, बिहार में पटना के पास पाए गए एक जो हमारे पास फाउंड किया गया था पटना में, अवशेषों की, अवशेषों को जुलाई 2016 में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल के रूप में अंकित किया गया था। तो वो क्या थी? जो हमारे पास नालंदा महाविहार है, नालंदा महाविहार है, उसको यूनेस्को ने 2016 में क्या दे दिया था? विश्व धरोहर का दर्जा दे दिया था। इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक दूसरे से 120 झुके हुए दो दर्पणों द्वारा बनाई जाने वाली प्रतिबिंबों की संख्या क्या होती है? अगर हमारे पास दो जो है हमारे पास मिरर है और वो दोनों मिरर जो है वो ए वन ट्वेंटी के एंगल पे है, कितने पे है जी? वन ट्वेंटी के एंगल पे है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो 360 ओवर में थीटा माइनस में वन होता है। तो हमारे पास देखो 360 ओवर में 120, जीरो से जीरो ये चला गया, थ्री माइनस में one that is equal to two. तो इसका आंसर क्या आ गया?
तो ये हमारे पास नंबर ऑफ इमेजेस निकालने का फॉर्मूला होता है। अगर दो मिरर को किसी भी एंगल पे इंक्लाइन किया गया है तो उसमें कितने प्रति, प्रति, प्रतिबिंब बनेंगे, तो वो इस फॉर्मूले से निकलते हैं। 360 अपॉन में थीटा कितने एंगल पे है, माइनस में 1, तो उसका, तो इसका सही आंसर क्या आ गया, आंसर नंबर जो हमारे पास 2 है, second, that is the right. Next question देखते हैं कि जो हमारे पास which of the following is use to catalyst of the hydrogenation reaction. तो हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन के लिए हम कौन सा जो उत्पे-, उत्प्रेरक यूज़ करते हैं, तो उसका नाम क्या है, पैलेडियम। पैलेडियम जो है उसका यूज़ किया जाता है कैटालिस्ट, उसकी हाई, हाई, हाइड्रोजिनेशन को, मतलब कैटालिस्ट का काम क्या होता है कि किसी भी रिएक्शन को फास्ट करना, ठीक है। अगर कि इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है, ये या तो रिएक्शन मतलब रिएक्शन को इंक्रीज़ करता है, मतलब उसका जो रिएक्शन है वो फास्ट हो जाए, उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है, एज ए कैटालिस्ट उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो गदर पार्टी है उसकी स्थापना कब की गई, उन्नीस सौ तेरह में की गई और कहाँ पे की गई, इस, इसकी स्थापना की गई सैन फ्रांसिस्को, ठीक है जी, San Francisco, San Francisco USA में की गई। और इसके जो फाउंडर है किसके द्वारा की गई, लाला हरदयाल। तो लाला हरदयाल थे, लाला हरदयाल जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई। और यहीं से एक गदर न्यूज़पेपर भी चलाया गया और जहाँ से चलाया गया उस प्रेस का नाम क्या था, युगांतर। क्या नाम था, युगांतर, ठीक है जी। और 1915, 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी कहाँ से वापस आए थे, साउथ अफ्रीका से वापस आए थे भारत। कितने सालों बाद, 21 वर्षों। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रख लेना। और 9 जनवरी को ही क्या मनाया जाता है, एनआरआई डे। क्या प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, 9 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था, नरसंहार हुआ था, उसके विरुद्ध विरोध में अपनी नाइटहुड जो उपाधि दी गई थी उसको वापस कर दिया गया। तो वो किसके द्वारा की गई थी, जो हमारे पास रविंद्रनाथ टैगोर जी थे, उनको एक उपाधि दी गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा और उन्होंने उसको रिटर्न कर दिया। और महात्मा गांधी जी को भी एक उपाधि दी गई थी केसरी अ हिंद, केसरी अ हिंद, ठीक है। उस उपाधि को भी महात्मा गांधी ने इस इंसिडेंट के बाद क्या कर दिया, वापिस। इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी को भी उपाधि दी गई थी और उन्होंने इस उपाधि को भी रिटर्न कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास गोल्डन सिटी के नाम से जाने जा, जाना जाता है तो किसे कहा जाता है गोल्डन सिटी, जो जैसलमेर है उसको क्या कहा जाता है, गोल्डन सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम बताइए। तो जो पहले यूटी, जो हमारी यूटी बना दी गई है, किसको, अ, किसको बनाया गया है, जे एंड के को पहले स्टेट हुआ करती थी, अब उसको क्या बना दिया, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है। तो उसके जो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे उनका क्या नाम था, उनका नाम था गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि धर्मराज रथ, जो धर्मराज मतलब युधिष्ठिर को बोला जाता था, भीम रथ, अर्जुन रथ और नकुल सहदेव रथ, महाबलीपुरम के चार पंच रथ, पंच रथ का, पंचम रथ का क्या नाम है? तो पंचम रथ का नाम क्या है? द्रौपदी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है that is the right answer. Next question देखते हैं कि जो हमारे पास घातक रक्त, जो हमारे पास रक्तपात होता है वो किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो वो किसकी विटामिन, विटामिन जो ट्वेल्व है उसकी वजह से, डेफिशिएंसी की वजह से, जो अमीनिया है, क्या रक्तपात जो अमीनिया है वो उस बीमारी की मतलब उस डेफिशिएंसी की वजह से होता है। तो किस विटामिन की वजह से होता है? विटामिन ट्वेल्व की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो ब्रिटेन में पाकिस्तान के उच्चायुक्त हबीब इब्राहिम रहमतुल्लाह के खाते में द्वारा हैदराबाद से फंड किया गया था, तो वो किस बैंक से उनके वहाँ पे पैसे भेजे गए थे? हैदराबाद, हैदराबाद फंड किया गया था, तो वो किस बैंक से भेजे गए थे? जो हमारे पास नेशनल बेस्ट, बेस्ट मिनिस्टर बैंक जो है वहाँ से उसको, बेस्ट मिनिस्टर जो बैंक है वहाँ से उनके खाते में पैसे भेजे गए थे। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा संचारी रोग है, मतलब कम्युनिकेबल डिजीज है, कि मतलब ऐसा जो रोग जो एक दूसरे से एक दूसरे को फैलता हो। जैसे हमारे पास सर्दी जुकाम है वो एक दूसरे से, मतलब अगर कोई किसी के पास जाता है तो उसके कीटाणु उसकी वजह से एक दूसरे से फैल जाता है, तो उसको बोलते हैं कम्युनिकेबल डिसीज, संचारी रोग। तो इसमें कौन सा है? ऑप्शन नंबर जो हमारे पास थर्ड है, खसरा। ठीक है, जो खसरा है वो एक दूसरे से जो हो, होता है वो फैलता है। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो भारत के, भारत में उच्च, उच्च जो राज्य उच्च न्यायालय की पहली मुख्य न्यायाधीश बनी तो वो कौन थी? लीला सेठ। कौन थी? लीला सेठ थी। और ये कब बनी थी? नाइनटीन नाइन्टी वन में बनी। ठीक है, पहली जो महिला थी जो किसी भी हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनी थी वो लीला सेठ बनी थी। और किसकी? ठीक है जी, हिमाचल प्रदेश की। ये क्या रही थी? पहली मुख्य न्यायाधीश महिला मुख्य न्यायाधीश किसी भी राज्य में, ठीक है, भारत के किसी भी राज्य की। नेक्स्ट है हमारे पास जो बगलीहार बांध किस नदी पर है? तो बगलीहार जो बांध है वो चिनाब नदी पे है। ठीक है, ये कहाँ पे है जी? कहाँ पे है जी? जे एंड के में है। इंपॉर्टेंट है, कंट्रोवर्शियल डैम है ये बगलीहार डैम जो है। ठीक है, तो और कहाँ पे है? जे एंड के में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो हमारे पास मिथुन एक मवेशी की नस्ल, नस्ल में पाया जाता है, कहाँ पे पाई जाती है? ये मवेशियों की एक नस्ल है, तो ये कहाँ पे पाई जाती है? अरुणाचल प्रदेश। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आंखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को खालिस्तान द्वारा निर्मित, नियंत्रित और नियंत्रित किया जा सकता है। तो किसके द्वारा? जो हमारे पास, जो हमारे पास पुतली होती है, जो हमारे पास छात्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है पुतली, उसके द्वारा उसको क्या किया जाता है? कंट्रोल किया जाता है। अगर कभी आप देखते हो तो अगर आप बाहर से, जैसे आप सूरज दिन में बाहर खड़े हो और अंधेरे कमरे में जाते हो तो आपको थोड़ी देर के लिए कुछ दिखता नहीं है, क्योंकि जो आपकी पुपिल होता है उसने अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट कर लिया होता है, मतलब वो सिकुड़ जाती है, ठीक है, और बाद में उसको एडजस्ट होने में टाइम लगता है। तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है that is the right answer. उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करेंगे और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करेंगे और जो आने वाले एग्ज़ाम है उसमें अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत के संविधान में किस भाग में केंद्र राज्य संबंधित संबंधों का उल्लेख किया गया है। तो ये जो हमारे पास उल्लेख है ये किस में कहा गया है? तो जो ऑप्शन नंबर जो हमारे पास नाइन्थ है, ठीक है, जो अनुच्छेद जो भाग हमारे पास सॉरी इलेवेंथ है, उसमें जो है हमारे पास जो इंडियन सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में बताया गया है और ये डील करता है आर्टिकल 200 अनुच्छेद 245 से लेकर 255 के बीच में। जो हमारे पास यहाँ पे जो लिखा गया है, जो हमारे पास नेक्स्ट है, जो देखिए यहाँ पे जो आर्टिकल हमारे पास 12 है, जो भाग 12 है, इसमें जो अनुच्छेद बताया गया है दो सौ पैंसठ से लेकर दो सौ सतहत्तर के बीच में, तो ये क्या है जो हमारे पास कंप्लेशन होती है किसके बीच में, जो रिलेटिव टू फाइनेंस, ठीक है, जो पैसे से लेने देने और प्रॉपर्टी और कॉन्ट्रैक्ट के बारे में जितने भी बताता है, जो स्टेट लॉज है जो प्रॉपर्टी के बारे में जो डील करता है वो भाग जो बारह है वो डील करता है और अनुच्छेद दो सौ पैंसठ से लेकर दो सौ सतहत्तर के बीच में रहता है। जो हमारे पास अनुच्छेद भाग दस है उसमें जो आर्टिकल आते हैं अनुच्छेद दो सौ चौंतीस से लेकर दो सौ चालीस के बीच में रहते हैं और ये क्या डील करता है जो एडमिनिस्ट्रेशन एंड जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स एरियाज होते हैं कि जो प्रशासन करना है कहाँ पे, प्रशासन करना है शेड्यूल्ड ट्राइब्स एरिया में, तो उसके बारे में जो बताता है तो वो वहाँ पे प्रशासन कैसा होना चाहिए, तो पार्ट दस वो उसके बारे में हमें बताता है। क्लियर है जी? यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट में कौन सा हार्मोन स्तन में दूध के निकासन की ओर ले जाता है जब बच्चे, बच्चा उसे चूसता है? तो वो कौन सा होता है? जो हमारे पास पैरो, जो हमारे पास पैरोटीन जो होता है, पैरो, पैरोलोटीन जो होता है, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास माराबत और जो हमारे पास बटगाया का त्यौहार मनाया जाता है जो सीधे तौर पर सामाजिक बुराइयों को का सम्मान करता है और पुतलों के साथ एक जुलूस के माध्यम से उन, उनके अपराधियों को की आलोचना करता है। तो ये जो हमारे पास सेलिब्रेट किया जाता है ये कहाँ पे मनाया जाता है? तो नागपुर। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास रंज तरंगनी बुक के लेखक कौन है? तो उसके लेखक है जो हमारे पास केहलन जो है, that is the option number four जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के इतिहास में खालिस्तान के बीच में अवधि में दिल्ली सल्तनत काल के रूप में में जाना जाता है। तो वो जो हमारे पास दिल्ली सल्तनत जो पीरियड था वो कौन सा था? तो वो 1206 से लेकर बारह सौ, पंद्रह सौ छब्बीस तक जो था वो दिल्ली सल्तनत काल कहा जाता है। तो सबसे पहले जो इसको, जो इसके पहले जो लीडर थे जिन्होंने दिल्ली, वो थे हमारे पास तुकुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, जो तुकुबुद्दीन ऐबक थे वो पहले यहाँ के दिल्ली सल्तनत के पहले सुल्तान थे, जो जो किस वंश के थे? गुलाम वंश के जो स्लेव थे, गुलाम वंश, जो मोहम्मद गोरी था उनका एक गुलाम था जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। तो उसने इस दिल्ली सल्तनत में पहला जो था वो संभाला था, भाग संभाला था, ठीक है, पहले। और जो लास्ट थे वो थे इब्राहिम लोदी। ठीक है जी, जो इब्राहिम लोदी थे, इब्राहिम लोदी थे वो दिल्ली सल्तनत के लास्ट जो थे, क्या थे, राजा थे, मतलब जो उसके शासक थे। और इनकी जो लड़ाई हुई थी, जो पानीपत की लड़ाई हुई थी 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, और उसके बाद ही किस मुग़ल, जो मुग़ल साम्राज्य था उसकी नींव रखी गई थी। उसके बाद फिर कौन आ गए थे? मुग़ल आ गए थे। ठीक है जी, 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई हुई इब्राहिम लोदी और जो बाबर के बीच में, और उसी के बाद जो है वो मुग़ल साम्राज्य की नींव रखी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया कि नंदा देवी की चोटी कहाँ पे है? तो वो कहाँ पे है जी? उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है that is the right. Next question देखते हैं।
वर्ष 1978 में संशोधन में संपत्ति के अधिग्रहण, धारणा और निपटान के अधिकार को समाप्त कर दिया गया और एक एक मौलिक अधिकार था। ठीक है, जो पहले हमारे पास क्या था, ये जो राइट टू प्रॉपर्टी है वो एक फंडामेंटल राइट हुआ करता था कि आपकी प्रॉपर्टी को आपसे कोई भी नहीं छीन सकता, तो उसको ख़त्म कर दिया गया था। जो फोर्टी फोर्थ जो संशोधन किया गया था 1978 में, तो उसमें इसको समाप्त कर दिया गया था और इसको क्या बना दिया गया था, लीगल राइट बना दिया गया था और अनुच्छेद 300 ए में इसको रखा गया है, आर्टिकल 300 ए में इसको रखा गया है, इंपॉर्टेंट है। अब क्या था कि अगर ये आपका फंडामेंटल राइट होता, अगर किसी भी गवर्नमेंट या किसी भी सरकार को डेवलपमेंट करनी है, अगर हॉस्पिटल बनाना है, ठीक है, या कोई कंपनी बनानी है, तो आप वहाँ से, अगर आपका ये राइट होता तो आप वहाँ से रोड नहीं निकलने देते कि भाई ये मेरी ज़मीन है। अगर सरकार उसको लेना चाहती तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट चले जाते कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है, और आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 के तहत आप हाई कोर्ट में जा सकते हो और 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। तो आप, आप तो ये यहाँ पे कभी भी डेवलपमेंट नहीं हो सकती। तो अगर किसी भी सरकार को हॉस्पिटल बनाना है या कोई डेवलपमेंट करनी है, रोड निकालना है, तो अब क्या है, इसको लीगल राइट बना दिया है। अगर सरकार चाहे तो वहाँ से रोड निकाल सकती है, आपको उसका आ, जो, जो भी आपका वहाँ पे जितना भी पैसा लगा होगा या जो भी आपकी ज़मीन की जितनी भी वैल्यू होगी वो आपको पैसा मिल जाएगा और वहाँ से जो सरकार है वो आसानी से क्या कर सकती है, रोड निकाल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें प्रति ग्राम उच्चतम प्रोटीन सामग्री होती है? तो सबसे हाई जो प्रोटीन होती है वो किसमें होती है, तो वो किसमें होती है, सोयाबीन में। ठीक है जी, सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होती है। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो हमारे पास मिहिर भोज के शासक थे तो वो कौन थे, प्रतिहार। ठीक है, प्रतिहार जो थे वो प्रतिहार के जो एक रूलर हुआ करते थे जिनका नाम क्या था, मिहिर भोज था। वो रूलर थे किसके, प्रतिहार जो डायनेस्टी हुआ करती थी, जो साम्राज्य हुआ करता था, उसके एक शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हमारे शरीर की किन कोशिकाओं को लोकप्रिय रूप से मानव शरीर के सैनिक कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है, किन कोशिकाओं को आ, मानव शरीर का सैनिक कहा जाता है? तो जो हमारे पास वाइट ब्लड सेल होते हैं उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन नंबर फोर, जो श्वेत रक्त कोशिकाएं होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है, मानव शरीर का सैनिक कहा जाता है, सोल्जर ऑफ द ह्यूमन. ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय की स्थापना एक पाल राज राजा द्वारा की गई थी, तो उनका क्या नाम था? जो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है, ठीक है, उसकी जो स्थापना किसके द्वारा की गई थी, जो धर्मपाल थे। ठीक है जी, जो धर्मपाल थे उनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। किसकी, जो हमारे पास विक्रमशिला जो हमारे पास आ, पाल वंश के थे। किस वंश के थे जी, पाल वंश के राजा थे जिनका नाम धर्मपाल। ठीक है, और जो हमारे पास विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है इसकी जो स्थापना की गई थी वो आठवीं और जो नौवीं शताब्दी थी, आठवीं और नौवीं जो हमारे पास शताब्दी थी।
उसके बीच में इसकी स्थापना की। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि वस्तु और सेवा की आपूर्ति की तुलना में मुद्रा आपूर्ति में कमी है तो उसे क्या कहता है? उसका जो संभावित पर, पर, जो परिणाम होता है उसे क्या होगा? तो उससे क्या होगा? जो हमारे पास अस असफलता, ठीक है जी, जो हमारे पास ऑप्शन नंबर थर्ड है, मतलब इंग्लिश में बोले तो डेफिनेशन जो होगी, option number third that is the right answer. Next question देखते हैं। अठारह सौ सतवंजा में भारतीय विद्रोह के दौरान जो कुंवर कुंवर सिंह की की उपाधि से मान मान्यता देने के लिए एक वीर कुंवर सिंह जयंती में मनाई जाती है, तो वो कहाँ के थे? वो बिहार, ठीक है। तो जो अठारह सौ सतवंजा की जो क्रांति हुई थी, जो, जो कुंवर सिंह थे उन्होंने जो अठारह सौ सतवंजा की क्रांति स्टार्ट की थी तो वो कहाँ से करी थी? बिहार से उन्होंने स्टार्ट करी। क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास कजाकिस्तान जो था उसने अपनी राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान से अब क्या कर दिया है? अस्तना, ठीक है। पहले भी इनकी कैपिटल अस्तना ही थी, फिर इन्होंने क्या करा, उसको बदल कर पहले नूर सुल्तान कर दिया, अब फिर बदल के उन्होंने क्या कर दिया, आस्तना कर दिया 2022 में, ठीक है। पहले इसको क्या कर दिया था, नूर सुल्तान कर दिया था इन्होंने इसका। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी फ़ायदा पहुँचाएगी। आप हमारे UC LIVE चैनल के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करेंगे और आप मेरी वीडियो को ढेर सारा प्यार दोगे और शेयर और लाइक और कमेंट जरूर करोगे। धन्यवाद।